नमस्कार, फेसबुक लाइव पर इस वक्त आप सुन रहे हैं चित्रा त्रिपाठी को, जो कहते थे मेरी कमीज सबसे ज्यादा सफेद है, जो कहते थे मेरी कमीज सबसे ज्यादा सफेद है, आज वही लोग कह रहे हैं कि दाग अच्छे हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं आम आदमी पार्टी की। आप ऐसे निकलेंगे सोचा भी नहीं था। शुरुआत मैं करना चाहूंगी साल 2011-12 से। आपको पता है कि जब अन्ना का आंदोलन हो रहा था राजधानी दिल्ली में, उस वक्त मैं दूसरे चैनल में काम करती थी। हम लोग दिन में दिन भर ऑफिस का काम करते थे और शाम को जाकर अन्ना के आंदोलन में बच्चे के साथ वहां पर बैठते थे। बाकी लोगों को भी कहते थे कि आप भी आइए, क्योंकि देश में करप्शन के खिलाफ एक बड़ा आंदोलन हो रहा है और इस करप्शन को जड़ से मिटाना है, जिसमें आपकी और हमारी जिम्मेदारी होनी चाहिए, इसलिए हम लोगों को जाना चाहिए। रामलीला मैदान हुआ, जंतर मंतर हुआ, जहां पर भी ये लोग पहुंचते थे, जहां पर भी धरना, अनशन या अन्ना जाते थे, वहां पर हम लोग चले जाते थे इनको सपोर्ट करने के लिए। अन्ना आंदोलन को, अन्ना के चेहरे को सपोर्ट किया गया था, अन्ना को सपोर्ट किया गया था, क्योंकि उनके ऊपर सबसे ज्यादा भरोसा था। लेकिन एक शख्स अन्ना का इस तरह से इस्तेमाल करेगा और उसके बाद उनको बिल्कुल किनारे कर देगा, ये बात तो बिल्कुल सोच से भी परे है। कुमार विश्वास के साथ क्या कुछ हुआ है वो छिपाने की जरूरत नहीं है, देश और दुनिया को पता है। वही कुमार विश्वास जिसको अकेले लड़ने के लिए अमेठी भेज दिया गया था। मुझे याद भी है बीजेपी किस तरह से पूरे दमखम से वहां पर उतरी हुई थी, जबकि अरविंद केजरीवाल बाकी जगहों पर ज्यादा ध्यान दे रहे थे, कुमार विश्वास वहां पर अपने परिवार को लेकर गए थे, अकेले लड़ रहे थे। उस पर भी हम नहीं जाते हैं। सबसे बड़ा सवाल यह है कि जिस करप्शन के मुद्दे पर इंडिया अगेंस्ट करप्शन के नाम पर देश को एकजुट करने का आपने प्रयास किया, जिसकी वजह से आपको इतना ज्यादा चंदा मिला, जिसकी वजह से रामलीला मैदान में लाखों लाखों की भीड़ लगी रहती थी, वहां पर न जाने कहां कहां से लोग आकर आपको समर्थन करते थे, उन सबको आपने धोखा दिया है। आज जब सौरभ भारद्वाज, जो कि मंत्री भी हैं आम आदमी पार्टी सरकार में, उनकी ओर से जब ये कहा गया कि आ, हमने लाभ के पद का इस्तेमाल कहां किया है, कहां कुछ खाया है, ना हमने गाड़ी ली ना बंगला लिया, मतलब इतनी हास्यास्पद बातें कोई विधायक कैसे कर सकता है, ये बात बिल्कुल समझ से परे है। एक और चीज मुझे याद आती है, अरविंद केजरीवाल ने पहली बार जब सरकार बनाई थी उस वक्त भी लग रहा था कि देश में कम से कम एक अलग तरह की राजनीति का दौर शुरू हुआ है और अब यहां से जो करप्शन करेगा जनता उसको खारिज कर देगी। और दिल्ली की जनता तो देश में सबसे ज्यादा एक तरह से समझदार मानी जाती है, क्योंकि यहां पर पैसा है, यहां पर पावर है, लोगों की राजनीतिक सोच बहुत ज्यादा स्ट्रांग होती है, सारा पॉलिटिकल पावर दिल्ली यही बेस है। वहां के लोग अगर आम आदमी पार्टी को समर्थन करते हैं तो माना जा रहा था एक नई तरह की राजनीति होगी। लेकिन अरविंद केजरीवाल ने एक के बाद एक मुद्दों पर जिस तरह की राजनीति की है, यकीन मानिए, मतलब मुझे तो लगता है कि बड़े बड़े जो दिग्गज हैं वो लोग काफी ज्यादा पीछे रह गए हैं बीजेपी और कांग्रेस पार्टी के।
मतलब एक ऐसा पॉलिटिशियन अरविंद केजरीवाल इस समय बन गए हैं जिन पर भरोसा करना बेहद कठिन है। 20 विधायक उनके जिनको लाभ का पद आपने गलत तरीके से दिया, उनकी जब सदस्यता आप खतरे में पड़ गई है, चुनाव आयोग ने पूरा मामला राष्ट्रपति के पास भेज दिया है, तो आप सवाल खड़ा कर रहे हैं कि नहीं ये तो मोदी के बीजेपी के कहने की वजह से हो रहा है। आपने चुनाव आयोग पर सवाल खड़े कर दिए, रह रहकर आप लोग कोर्ट पर सवाल खड़े करते हैं, उसके बाद जनता के मूड को भी सवालों के घेरे में कभी आप लेकर आएँगे, पत्रकारों पर तो आप लोग सवाल खड़ा करते ही रहते हैं। मतलब हर चीज पर जो भी व्यवस्था बनी हुई है, हर चीज पर सवाल खड़े करने की आदत आम आदमी पार्टी और उनके नेताओं की हो गई है। जिस जनता ने इतना भरोसा किया, आपके कार्यकर्ता इस समय कहां पर खड़े हैं? जिन दो चेहरों को राज्यसभा का आपने टिकट दिया है, संजय सिंह को अगर हम छोड़ दें तो वो दो चेहरे, आपको जवाब देना बहुत मुश्किल था। आप इस बात को स्वीकार ही नहीं कर सकते कि जो आरोप आपके ऊपर लग रहे हैं कि आपने पैसे देकर टिकट बांटे हैं, इसमें जितनी भी सच्चाई हो, क्योंकि दावा तो बीजेपी और कांग्रेस यही कर रही है, लेकिन ये सच के करीब भी लगता है। जिस तरह की स्थिति आप लोगों ने, आम आदमी पार्टी ने इस वक्त दिल्ली में बनाकर रखी हुई है, पंजाब में भी आपने अच्छी टक्कर दी, इसी तरह की उम्मीद जताकर अब देश के बाकी हिस्सों में भी आप मतलब एक तरह से रायता फैलाने की कोशिश हम कह सकते हैं, क्योंकि राजधानी दिल्ली में पिछले तीन चार सालों में क्या हुआ है वो सब हमने देखा है। प्रॉफिट, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट की जिसकी बात कही जा रही है और जिसको लेकर इनके 20 विधायकों की सदस्यता खतरे में है, आपको बता दें बिल्कुल इसी तरह का मामला साल 2006 में भी सामने आया था। सोनिया गांधी रायबरेली में सांसद थी और एक और मामला उनके ऊपर चल रहा था, जिसके बाद चुनाव आयोग की ओर से उनकी सदस्यता रद्द कर दी गई थी। उनको इस्तीफा देकर, सोनिया गांधी को माफ कीजिएगा, इस्तीफा देकर रायबरेली सीट से उन्होंने इस्तीफा दिया। दोबारा वो चुनाव में गई, हालाँकि चुनाव उन्होंने जीत लिया, लेकिन उस वक्त उनको इस्तीफा देना पड़ा था। सोनिया गांधी का कद 2006 में जब केंद्र में उनकी सरकार थी, आप सोचिए कितना बड़ा कद था। पूरा मामला मैं आपको बता देती हूं ताकि कहीं से भी इसको लेकर कहीं से कोई दिक्कत न रह जाए और जिस तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं आम आदमी पार्टी की ओर से। 2006 की मैं बात करती हूं, चूंकि आंकड़ों के साथ मैं बैठी हुई हूं। 2006 में सोनिया गांधी को लोकसभा की सदस्यता से इस्तीफा देकर रायबरेली से दोबारा चुनाव लड़ना पड़ा था। सांसद होने के साथ ही साथ सोनिया गांधी को राष्ट्रीय सलाहकार परिषद का अध्यक्ष बनाए जाने से ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का मामला बनता था। 2006 में सोनिया गांधी के कद का अंदाजा है, केंद्र में उनकी सरकार थी। 2004 में इंडिया शाइनिंग के बाद अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार जाने के बाद सोनिया गांधी कितनी मजबूती से हिंदुस्तान में उभरी थी, इस बात को हम और आप अच्छे से जानते हैं। 2006 में अगर सोनिया गांधी को इस्तीफा देना पड़ा और दोबारा से चुनाव में जाना पड़ा तो आप सोचिए कि मामला कितना ज्यादा गंभीर है। उस समय क्या हम चुनाव आयोग पर सवाल उठा उठाते कि चुनाव आयोग ने सोनिया गांधी से ऐसा किया या ऐसा करवाया? सेम उसी साल का मामला जया बच्चन से भी जुड़ा हुआ है। जया बच्चन का बहुत बड़ा कद है उत्तर प्रदेश में, खासतौर से समाजवादी पार्टी की राजनीति में हमको पता है। 2006 में ही जया बच्चन पर भी आरोप लगा कि वो राज्यसभा सांसद होने के साथ साथ उत्तर प्रदेश फिल्म विकास निगम की चेयरमैन है। जया बच्चन की ओर से इस ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले के आरोप लगने के बाद सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया गया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने पूरे मामले में सुनवाई के दौरान बेहद कड़ी टिप्पणी की थी और राहत नहीं दी थी, जया बच्चन को राहत नहीं मिली थी। 2006 का ये पूरा का पूरा मामला। सोनिया गांधी, जया बच्चन, ये दो ऐसे बड़े नाम हैं हमारे सामने जिनको लेकर क्वेश्चन किए गए थे, लेकिन कभी चुनाव आयोग पर सवाल नहीं उठे, कभी कोर्ट पर या बाकी मीडिया पर सवाल नहीं उठे। आम आदमी पार्टी का दरअसल ये चाल, चरित्र और चेहरा हो गया है कि अगर हम जीत नहीं सकते हैं, अगर हम अपनी बातें नहीं कह सकते हैं, खाता ना बही, जो अरविंद केजरीवाल कहें वही सही, अगर ऐसी स्थिति पैदा नहीं होती तो आरोप लगा दो। यही राजनीति करते हुए ये लोग चले आए हैं जब से आम आदमी पार्टी अस्तित्व में आई है कि अगर ये सही नहीं है इनके ऊपर आरोप लगा दो, पत्रकार सही नहीं है उसके ऊपर आरोप लगा दो, ये नेता सही नहीं है, उपराज्यपाल सही नहीं है, मतलब किसी को भी इन लोगों ने बख्शा नहीं है। और आपको बता दें कि जब इन्होंने सचिव बना दिया था अपने लोगों को और जब ये पूरा का पूरा मामला राष्ट्रपति के पास पहुँचा था, आपको बता दें उसके बाद इन्होंने कानून बनाने की कोशिश की थी कि अब कानून बना दिया जाए, यानी कि बैकडोर से दरवाजा खटखटाकर अपने लोगों को राहत देने की कोशिश केजरीवाल ने कही थी, लेकिन उस समय प्रणब मुखर्जी राष्ट्रपति थे, उन्होंने सिरे से खारिज कर दिया था, लौटा दिया था इनकी ओर से जो प्रस्ताव भेजा गया था। आप सोचिए एक ऐसी आम आदमी पार्टी लोगों को मतलब बिल्कुल बेवकूफ समझ के रखी हुई है। इसी के साथ कुछ और आंकड़े मैं आपको दे देती हूं, चूंकि ये सिर्फ राजनीति से जुड़े हुए आंकड़े नहीं हैं, इसमें कोर्ट भी शामिल है, महामहिम राष्ट्रपति भी शामिल हैं और देश का संविधान उसका अनुच्छेद भी शामिल है, इसलिए मैं बिल्कुल भी गलती यहां पर नहीं करना चाहती, इसलिए मैं उन आंकड़ों को मैंने नोट कर रखा है, मैं पढ़ के आपको बता देती हूं। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के बारे में संविधान का अनुच्छेद 102 एक ए के तहत एमपी या फिर एमएलए ऐसे किसी भी पद पर नहीं रह सकता जहां वेतन भत्ते या अन्य फायदे मिलते हों। आपको बता दें हमारे संविधान का अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे वन ए भी यही कहता है। जन प्रतिनिधित्व कानून की धारा नाइन ए के तहत भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट की तरह ही इसमें भी प्रावधान किए गए हैं, यानी कि संविधान की धारा में पूरी तरह से प्रावधान किया गया है इसको लेकर। अब अरविंद केजरीवाल को या तो पता नहीं होगा या तो उनको लगा होगा कि चूंकि हमने सड़सठ सीटें जीत ली हैं सत्तर में से दिल्ली की, तो हम ही हो गए सर्वे सर्वा, अब तो हमारा कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता और हम जो कहेंगे वो डंके की चोट पर कहेंगे और जैसे करेंगे अपने मन की करेंगे वही चलाएंगे। इस मानसिकता के तहत ऐसा लग रहा है कि वो लोग आगे बढ़े थे और इन चीजों को ध्यान नहीं दिया उन्होंने, तभी आज उनके जो 20 विधायक हैं उनकी सदस्यता जो है वो खतरे में इस वक्त दिखाई दे रही है। आपको बता दें कि इस वक्त तकरीबन एक हजार के आसपास लोग मुझे सुन रहे हैं live. Thank you so much जो भी इस वक्त सुन रहा है। मैं कोशिश करती हूं कुछ लोग जो अपनी बातें इस वक्त हमें भेज रहे हैं उनको मैं जरूर पढ़ूं। कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जो तुरंत ठप्पा लगा देते हैं कि आप इस पार्टी से उस पार्टी से। हैरानी होती है कि इतनी रिसर्च के बाद अच्छी बातें मैं आपको बता रही हूं, सच्चाई बता रही हूं और आप लोग इस तरह की बातें करते हैं। खैर, सादर प्रणाम अभिनव सिंह लिखते हैं, सूरज शर्मा हाय मैम, रविकांत पांडे धारा प्रवाह उद्बोधन देती हैं चित्रा जी आप, शुक्रिया। लुकिंग ब्यूटीफुल रूपक राय जी लिखते हैं। आ, कुछ लोग राष्ट्रवादी भाजपाई लोग हैं सिर्फ और बाकी सब झूठे, इस तरह की बातें भी लिख रहे हैं। डॉक्टर राजेंद्र क्या बात है। दिनेश निषाद लिख रहे हैं वो है सर्वे सर्वा।
धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, उन्होंने कहा है कि शर्म नहीं आती आपको, जितना चिंता आपको भाजपा का है उतना किसी का नहीं होता। मुझे क्यों भाजपा की चिंता भाई? मुझे क्या भाजपा से फ़ायदा होता है? इस तरह की बातें आप लोग मत लिखा करिए। मतलब आप लोग मेरे फेसबुक के दोस्त हैं, इस तरह की बातें लिखेंगे तो मुझे भी हँसी आएगी। भाजपा को लेकर भी जहाँ पर गलत होता है, मैं सवाल क्वेश्चन करती हूँ। मैं अपने प्रोफेशन से, अपनी पत्रकारिता से किसी भी तरह का समझौता नहीं कर सकती हूँ। मैं अपने प्रोफेशन में बहुत ईमानदार हूँ और इस तरह की बातें आप लोग नहीं लिखेंगे, हालाँकि आप जनता हैं, आपकी राय भी सर माथे पर, लेकिन इस तरह की बातें मत लिखा करिए। आशुतोष मिश्रा, आपका बुलेटिन मैं देखता हूँ, ज़रूर देखा करिए, बहुत शुक्रिया। आपने जो बातें कही वो अच्छी लगी, बहुत आभार। कुछ लोग और हैं, नितिन अग्रवाल हैं, पूनम दिग्विजय हैं, वो भी अपनी राय रख रहे हैं, गुलशन कश्यप हैं, सरफराज आदिल हैं, ये सब लोग अपनी अपनी राय रख रहे हैं। और इस समय मुझे जो लोग लाइव सुन रहे हैं, तेरह सौ के करीब वो लोग जा चुके हैं। मैं सिर्फ़ आम आदमी पार्टी को लेकर क्वेश्चन कर रही थी और एक बार फिर से वही बातें, अन्ना के आंदोलन से जो अरविंद केजरीवाल निकला था, जिसको हम लोग अन्ना का अर्जुन एक वक्त पर कहा करते थे, नीली रंग की वैगनार कार में जब वो चलता था तो कितनी ज़्यादा उम्मीदें थी। जिस शख्स ने कहा था कि नहीं, मैं बिल्कुल साधारण तरीके से रहूँगा, आम आदमी के तरीके से रहूँगा, सब कुछ उन्होंने किया, सब कुछ उन्होंने किया। जितने भी वादे उनकी ओर से कहे गए थे, मैं ये नहीं करूँगा, उन्होंने किया, मैं वो नहीं करूँगा, उन्होंने किया। लेकिन अब दिल्ली की जनता को इस बात को समझना होगा। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप जिस बीजेपी अच्छा करे, कांग्रेस पार्टी अच्छा करे या आम आदमी पार्टी अगर अपनी गलतियों को सुधारे और वो आपके लिए अच्छा करे, जो भी आपकी बेहतरी में हो, लेकिन दिल्ली की जनता को भी समझना होगा कि दिल्ली में एक ऐसी सरकार चाहिए, स्थायित्व यहाँ की क्या के लोगों को चाहिए, क्योंकि दिल्ली से जो मैसेज जाता है वो पूरे देश भर में जाता है। दिल्ली में जो होगा केरला में भी उसका उतना ही असर पड़ेगा जितना उत्तर प्रदेश में, जितना उसका कश्मीर में, मतलब हर जगह यहाँ से खबरें जाती हैं। तो ऐसे में बहुत जरूरी है अरविंद केजरीवाल और उनके साथी भी सुने। बहुत सारे लोग जो क्वेश्चन कर रहे हैं यहाँ पर, उन लोगों से भी मैं कहना चाहूँगी, अगर आपको लग रहा है कि नहीं जो बातें मैं कह रही हूँ वो गलत कह रही हूँ, तो आप लोग खुद अपने दिल पर हाथ रख के पूछिएगा। अरविंद केजरीवाल ने अपने साथियों के साथ योगेंद्र यादव, प्रशांत भूषण, शांति भूषण, कुमार विश्वास, ये कौन लोग थे, ये कौन लोग थे, उनके साथ कितना बुरा किया शख्स ने, वो भी इतने कम समय में। मतलब आप समझिए कि राजनीति की महत्वाकांक्षा इनकी कितनी ज्यादा है, कितनी ज्यादा है कि इन्होंने अपने साथियों को दरकिनार कर दिया। ये दो कौन लोग थे जिनको राज्यसभा का टिकट दिया गया? आशुतोष को भी देते तो भी मैं मान लेती कि इतने बड़े संपादक थे आशुतोष आई सेवन में, और वहाँ से उन्होंने आम आदमी पार्टी की आम आदमी पार्टी को ज्वाइन किया। मतलब उसने अच्छी खासी अपनी लाखों की नौकरी भी दांव पर लगाकर इनका हाथ थामा। किसी को भी कर देते, बहुत सारे लोग थे। कुमार विश्वास से आपके मतभेद हो सकते हैं, लेकिन मतभेदों के बीच से ही तो पार्टी आगे बढ़ती है। सर्वे सर्वा सिर्फ अरविंद केजरीवाल कैसे हो सकते हैं एक पार्टी के, जबकि उसके साथ बहुत सारे लोग जुड़े हुए थे। मुझे आज इन तमाम चीजों को देखकर और office of office of profit का जो मामला, लाभ के पद का जो मामला सामने आया है, लाभ के पद मामले में अब हानि लग रहा है केजरीवाल और उनकी पार्टी को होगी। इस पूरे मामले में दुख मुझे सिर्फ इस बात का हो रहा है क्योंकि मैं भी एक बार अन्ना के आंदोलन के समय हिस्सा थी एक आम नागरिक के तौर पर। और जब वहाँ से निकला हुआ व्यक्ति जिसको देश भर के लोगों ने सपोर्ट किया हो, वहाँ पर जब तिरंगा लहराया जाता था रामलीला मैदान में और देशभक्ति के गाने बजते थे तो रोंगटे खड़े हो जाते थे। लगता था कि हम लोग उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस मतलब उस युग में आ गए हैं जब देश आज़ाद हो रहा है। हम लोग उस तरीके से उन चीज़ों को देखते थे। लेकिन उन्होंने छल किया है, उन्होंने धोखा दिया है, ऐसा लगता है। कुल मिलाकर अभी भी चूँकि तीन साल अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी को होने जा रहे हैं दिल्ली की सत्ता में, मैं पूरी उम्मीद करूँगी कि आप जो कहते हैं कम से कम वो करो तो। आपकी कथनी और करनी में इतना ज़्यादा फ़र्क क्यों होता है? मैं उम्मीद करती हूँ कि उन आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं का वो ध्यान रखेंगे जिन्होंने अपनी अच्छी खासी नौकरी छोड़कर, जिन्होंने घंटों घंटों मेहनत करके आम आदमी पार्टी को यहाँ पर खड़ा किया है और किसी एक व्यक्ति की महत्वाकांक्षा की वजह से वो पार्टी खराब नहीं होनी चाहिए। मेरी बस इतनी उम्मीद है। वो अरविंद केजरीवाल जिसको हम लोग अन्ना का अर्जुन कहते थे, मैं खुद बोलती थी अन्ना का अर्जुन, और हम लोग बहुत खुश होते थे जब वो न्यूज़ रूम के स्टूडियो में आते थे और उन्हें देख के लगता था कि कितना ईमानदार ये शख्स है मतलब ये हमारा आदर्श है। आज मतलब सोचना पड़ता है कि हम लोगों ने एक शख्स को क्या से क्या बना दिया। इसी वजह से मैं पूरी उम्मीद करती हूँ अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी, मेरा व्यक्तिगत किसी से ना कुछ लेना है ना देना है। अरविंद केजरीवाल भी जब राजनीति में नहीं थे तो हम लोग उनके साथ वैसे ही खड़े थे। उम्मीद करती हूँ कि कम से कम आप तमाम बातों का ध्यान रखेंगे। अनर्गल गलत बयानबाजी करके एक दूसरे पर आरोप लगाने के बजाय खुद के गिरेबान में झांकिए, क्योंकि अब वक्त आ गया है। हमेशा जनता आपके इन लोक लुभावने झांसे में फंसने वाली नहीं है। कितनी भी आप बिजली सीढ़ियों पर चढ़ के बिजली के तार काटिए या दूसरे तरीके से ये दिखाने की कोशिश कीजिए कि भैया मैं आम आदमी हूँ जी, लेकिन जनता अब समझदार हो रही है और एक बार अगर राजनीति से आपको खारिज करेगी तो यकीन मानिए अब वो दौर चला गया है जब आम आदमी पार्टी के ऊपर, अरविंद केजरीवाल के ऊपर आँख बंद करके लोग भरोसा करते थे। तो कुल मिलाकर मुझे इतनी ही बात कहनी थी। बहुत सारी चीजों को लेकर मैं यहाँ पर बैठी हुई थी। उम्मीद यही है कि इन तमाम बातों को अरविंद केजरीवाल, उनकी पार्टी और साथ ही दिल्ली की जनता भी ध्यान से सुनेगी। मेरा मकसद सिर्फ इतना था, अपनी बातों को मैं शेयर करूँ। ये फेसबुक का कोई भी संबंध नहीं है मेरे चैनल से, ये मेरे खुद की बातें हैं। मन में आता भी मैं बैठी हुई थी तब तक दिमाग में आया कि नहीं, मुझे कुछ बातें जरूर शेयर करनी चाहिए अगर मैंने उसको लेकर अच्छा रिसर्च किया है तो, अच्छी पढ़ाई की है तो। और चूँकि मैं उसका हिस्सा भी रही हूँ, उस आंदोलन को मैंने देखा है, उसको न सिर्फ कवरेज की है बल्कि एक आम नागरिक के तौर पर जाकर अन्ना के आंदोलन को समर्थन किया है। आज जब मैं देखती हूँ अन्ना बिल्कुल किनारे कर दिए गए हैं, उनको कोई पूछता तक नहीं है, अन्ना को कोई पूछता तक नहीं है, इतनी ज्यादा तकलीफ होती है। बाकी लोगों को तो छोड़ ही दीजिए, कुमार विश्वास, योगेंद्र यादव, प्रशांत भूषण, उन लोगों को छोड़ दीजिए, लेकिन अन्ना को देखकर मुझे तकलीफ होती है। उम्मीद यही कि कम से कम यहाँ से समझेंगे केजरीवाल और दिल्ली की जो जनता है उसको मूर्ख नहीं समझेंगे। फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन बाकी की जो अपडेट आएँगे वो आप हमारे चैनल पर न्यूज Anchor के रूप में चित्रा त्रिपाठी को वहाँ पर देखेंगे। लेकिन अभी मैं सिर्फ घर पे बैठे बैठे ऐसे ही दिमाग में आया था तो मैंने सोचा आम आदमी पार्टी उसका पास्ट और उसके भविष्य को लेकर आप लोगों से बातचीत करूँ। मेरे साथ इस वक्त 1600 लोग मौजूद हैं जो मुझे लाइव सुन रहे हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया इतना प्यार देने के लिए, इतना भरोसा देने के लिए। आ, बहुत, अब मैं क्या बोलूं, 1600 लोग एक बहुत बड़ा आंकड़ा होता है किसी के व्यक्तिगत फेसबुक पे अगर इतने सारे लोग जुड़ते हैं तो। बहुत शुक्रिया। और आगे कोई भी अगर लगेगा कि कोई मुद्दा है और उस पर मुझे अपनी बात रखनी चाहिए, एक पत्रकार के तौर पर नहीं, एक नागरिक के तौर पर आप लोगों से इस वक्त मैं इंटरेक्ट कर रही हूं, तो मैं वो बात आप लोगों के सामने जरूर रखूंगी। Thank you so much, bye, good night.